ओम नमः शिवाय, जय माता दी, राधे राधे सभी को स्वागत है आपका मेरे इस नए वीडियो में। मैं हूं आपके साथ स्मिता तिवारी। वैसे तो आप जानती हैं कि हमारे सनातन धर्म में अमावस्या की तिथि का विशेष महत्व है। प्रत्येक माह के कृष्ण पक्ष की पंद्रहवीं तिथि अमावस्या कहलाती है। यह वह समय है जब चंद्रमा पूर्ण रूप से अदृश्य हो जाता है, अर्थात दिखाई नहीं देता है। माघ माह के कृष्ण पक्ष में आने वाली अमावस्या माघ अमावस्या यानी मौनी अमावस्या कहलाती है। इस व्रत में व्रती को मौन धारण करते हुए दिन भर मुनियों का आचरण करना चाहिए और गंगा, यमुना या अन्य पवित्र नदियों, जलाशय अथवा कुंड में स्नान करना चाहिए। मुनि शब्द से ही मौनी की उत्पत्ति हुई है। माना जाता है कि इस दिन मौन रहकर व्रत करने वाले व्यक्ति को मुनि पद की प्राप्ति होती है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार इस दिन सृष्टि के संचालक ऋषि मनु का जन्म हुआ था, इसलिए इसे मौनी अमावस्या कहा जाता है। ऐसा बताया कि इस दिन स्नान कर तिल, दूध और तेल का दान करना चाहिए। मौनी अमावस्या पर मौन व्रत रखने से सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। साथ ही पितृदोष, काल सर्प दोष से भी मुक्ति पाने के लिए यह शुभ दिन है। तो आइए जानते हैं आज की वीडियो में कि आने वाली मौनी अमावस्या की तिथि क्या रहने वाली है, उस दिन स्नान दान का शुभ समय क्या रहने वाला है, मौनी अमावस्या का महत्व क्या होता है, मौनी अमावस्या पर स्नान का क्या महत्व होता है, साथ ही इसकी पूजा की विधि क्या होती है और इस दिन हमें किन नियमों का पालन करना चाहिए, यह सारी जानकारी इस वीडियो में जानेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, वीडियो को स्किप करके बिल्कुल भी मत देखिएगा। और जो भी हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारी वीडियो को लाइक भी कर लीजिए और कमेंट्स बॉक्स में ओम नमः शिवाय ज़रूर लिख दीजिए। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले मौनी अमावस्या की तिथि जान लेते हैं। हिंदू पंचांग के अनुसार अमावस्या तिथि की शुरुआत सुबह आठ बजकर दो मिनट पर होगी। माँ कृष्ण अमावस्या तिथि की समाप्ति 10 फरवरी दिन शनिवार की सुबह चार बजकर अट्ठाईस मिनट पर होगी। ऐसे में माघ अमावस्या 9 फरवरी शुक्रवार को मनाई जाएंगी। तो चलिए माघ अमावस्या के दिन स्नान का जो शुभ समय वह जानते हैं। माघ अमावस्या तिथि में स्नान का विशेष महत्व है। इस दिन पवित्र नदियों में स्नान ब्रह्मा मुहूर्त से प्रारंभ हो जाता है। माघ अमावस्या के दिन आप ब्रह्मा मुहूर्त में सुबह पाँच बजकर इक्कीस मिनट से स्नान प्रारंभ कर सकते हैं। यह स्नान पूरे दिन चलेगा। ब्रह्मा मुहूर्त सुबह पाँच बजकर इक्कीस मिनट से लेकर सुबह छः बजकर तेरह मिनट तक रहेगा। तो इस समय के बीच आप स्नान कर सकते हैं। तो चलिए अब मौनी अमावस्या का जो महत्व है वो जानते हैं। माघ माह में पड़ने वाली मौनी अमावस्या पर पवित्र नदियों में स्नान करने के बाद कई साधक पूरे दिन मौन व्रत भी धारण करते हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार चंद्रदेव को मन के देवता माना जाता है। अमावस्या के दिन चंद्रमा नहीं दिखाई देता, जिस कारण मन की स्थिति बिगड़ सकती है। ऐसे में अमावस्या तिथि पर मौन रहकर मन को निरंतर रखने का प्रयास किया जाता है। तो चलिए मौनी अमावस्या पर स्नान का क्या महत्व है वह जानते हैं।
मौनी अमावस्या पर पवित्र नदी विशेषकर गंगा स्नान करने का विधान है। माना जाता है कि अमावस्या पर देवता और पितृ प्रयागराज के संगम में स्नान करने आते हैं। ऐसे में जो भी व्यक्ति ब्रह्मा मुहूर्त में गंगा नदी में स्नान करता है, उसे लंबी आयु के साथ साथ आरोग्य की भी प्राप्ति होती है। यदि आपके लिए गंगा नदी में जाकर स्नान करना संभव नहीं है तो ऐसे में आप घर पर पानी में ही गंगा जल मिलाकर स्नान कर सकते हैं। तो यही था मौनी अमावस्या और स्नान का महत्व। तो चलिए पूजा की विधि जानते हैं। इस दिन हमें सुबह जल्दी उठकर स्नान करना है। इस दिन पवित्र नदी या सरोवर में स्नान करने का महत्व अधिक होता है। आप घर में ही नहाने के पानी में गंगा जल मिलाकर स्नान कर सकते हैं। स्नान करने के बाद घर के मंदिर में दीप प्रज्वलित करें। उसके बाद सूर्यदेव को अर्घ्य दें। अगर आप उपवास रख सकते हैं तो इस दिन उपवास भी रखें। इस दिन पितर संबंधित कार्य करने चाहिए। पितरों के निमित्त तर्पण और ध्यान करें। इस पावन दिन भगवान का अधिक से अधिक ध्यान करें। इस पावन दिन भगवान विष्णु की पूजा का विशेष महत्व होता है। इस दिन विधि विधान से भगवान शंकर की भी पूजा अर्चना करें। तो यही है वो पूजा विधि जो हमें मौनी अमावस्या के दिन करनी है। अब मौनी अमावस्या पे ऐसे कुछ नियम हैं जिनका पालन हमें करना चाहिए, तो वह जानते हैं। मौनी अमावस्या के दिन प्रातःकाल स्नान नदी, सरोवर या पवित्र कुंड में करना चाहिए। इसके बाद सूर्यदेव को अर्घ्य देना चाहिए। इस दिन व्रत का संकल्प लेने के बाद मौन रहने का प्रयास करना चाहिए। इस दिन भूखे व्यक्ति को भोजन कराना बहुत शुभ माना जाता है। माघी अमावस्या के दिन अनाज, वस्त्र, तिल, आंवला, कंबल, पलंग, घी और शाला में गाय के लिए भोजन का दान करना चाहिए। माघ अमावस्या पर पितरों का तर्पण करने से उन्हें मोक्ष की प्राप्ति होती है। इस दिन मन, कर्म और वाणी के जरिए किसी के लिए अशुभ नहीं सोचना चाहिए। तो यही वो नियम है जिनका पालन हमें मौनी अमावस्या के दिन करना है। तो आज की वीडियो में हमने आपको मौनी अमावस्या से संबंधित संपूर्ण जानकारी दे दी है जो आपके बहुत काम आएंगी। तो आज का वीडियो यही समाप्त होता है। तो जो भी हमारे चैनल पे नए हैं, पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारी वीडियो को लाइक भी कर लीजिए और इस वीडियो को अपने परिजनों में शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिए। हमारे चैनल पे ऐसी वीडियो आती है। मिलते हैं अगले ऐसी किसी और वीडियो में। ओम नमः शिवाय।